जांसी तुमको डांस पसंद है ना इसलिए मैंने प्रभुदेवा से और राजु संद्रम मास्टर से डांस सिक्क्या आया हूं अब तुमको आई लव यू कहना ही पड़ेगा हां हमारे घरवाले भी तुमसे कुछ पूछने के लिए कहते रहते हैं क्या मुझे आई लव यू सेट मेरे डाड़ी है दिव्या आई लव यू दिव्या मैं तुम्हारी लिए कुछ भी करने को तयार हूं सिर्फ एक बार आई लव यू कह दो मैं तुम्हारी अच्छी तरह से खाल रखूँगा काने विरूर है उससे बैतर हूं तुम मेरी हो और सिर्फ मुझे प्यार करो पगला कहीं का एक साल बाकी है तेक नामे तुम्हें अपना बना के रहूंगा जाम भाइब लुकृंदे करोगी तो मेरे डैटी बहुत बड़ी म्यूजिक टेस उनसे कहका हुद में तुम्हें फिल्मों में गाने का चांस दिल्बाउंगा तुम साच कह रहे हो अरे दोस्तों हमसे लड़किया नहीं पटेगी तोते का जोतिस हाथ का जोतिस कम्पीटर जोतिस आये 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 तोते का जोतिस हाथ का जोतिस कम्पीटर जोतिस फ्यूचर टॉर्चर सब बताऊंगा आपको क्या चाहिए हमें लड़की चाहिए गलत जगह पर आ गये हैं फ्य सिद्धाद स्टाली और आदी आप लोगों का नाम तो बहुत अच्छा है अच्छा तो आपका नाम क्या नाम है खोपड़ी खाओ दिमाग खाओ जोतिश हमारा अपने अपनी खोपड़ी कुझाओ प्यारे तोसे इन लोगों का बविश्य बताओ जल्दी इधर देखो ये देखो एश्वर आराय जोतिका सिम्वरन अजय तो में काईए ये तुम्हें सपने में भी नहीं मिलेंगी क्योंकि इन सब की शादी हो चुकी है अरे दोस्त अपने से तो लड़किया पटेंगे नहीं ये प्रभाकर के नाम से देखते हैं आजा मेरे अब मैं बताता हूं उसकी जनम कुंडली वह जहां भी रहेगा प्रब्लम होने वाला है इतना ही नहीं प्रब्लम इसको ठूंडते हुए आईगी हाई नमास्ते कौन है आप तेरा दामा दसी दिने यार यह क्या है इलेक्षन का फंड है यह इलेक्षन से मुझे क्या मतलब पैसा चाहिए इसमें जो लिखा वो देना इतना मैं नहीं दे सकता तेरी तो भाई उससे क्या मतलब है इधर है ना अपना धनलक्षमी हाँ अपना अमाउंट बराबर है क्या उसने ज्यादा होगा बाई जो भी इस डिब्बे में ले जाता हूं शाम तक फिर से भर जाएगा यह है है पीच में दूर बोला रहे है यम्राज हूं मैं अनाथ लोगों का पैसा अपने फाइदे के लिए इस्तेमाल करना अच्छा नहीं है भाई है इसके हाथ पर तोड़ दे है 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 हुँँ हkins होँँ है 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 हुँँ पर खोड़ाएएएएएए फूछ आई! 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 आक, आई! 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 कि आप मेंटल होस्पिटल क्यों जा रहे हैं तुम्हें मालूम नहीं है क्या मैं मेंटल होस्पिटल का डॉक्टर हूँ अच्छा जड़ा ओटो रोपना दादा जी ज़रा रुकिये आप किसका इंतजार कर रहे हैं महत्मा गंधी है ना हाँ उनका डांडी आत्रा इधर से शुरू हो रहा है मैं भी शामिल होने जा रहा हूँ तुम कौन हो मैं पी नहरू पंजीत जवार लान ले हैं हाँ तो गुलाब का फूल कहा है रास्ते में बच्ची निमांगा उसे देख अच्छा आप इधर जा रहे ह आई तरह साथ में चलते हैं हाँ हाँ चलो चलो हलो क्या हुआ बात है क्या क्या उसने क्यों डॉक्तर साब आपने इंको तमीज नहीं सिखाया जब देखो मार पिटकर के स्टेशन आते रहते हैं है डॉक्तर साब ये कह रहा है कि गुंडे लोग अड़ा थाले का पैसा ले जा रहे थे तभी मैंने इनको बारा अपने बेटे का साथ देने वाले लड़कों की यह सब के सब चोर लफंगे दिखते हैं गुंडो को पकड़ने के लिए हम है इनसे कहिए अपनी पढ़ाई लिखाई किया करें सारी सर इनकी गलती के लिए मैं आप से माफी मांगता है ऐसा कब तक कहते रहेंगे आप सरम औरम आती है कि नहीं दुबारा अगर ऐसा हुआ त सब्सक्ति के लिए त्यार हो गया है तुम लोग इस देश को छोड़कर चले जाओ इंको छोड़ दो ये क्या कर रहे हैं सत्याग्रह का समय हो गया है आप यहां जग्रा मत कीजिए देश भक्तों को लेकर मैं आता हूं आप भाहर रुकिये यह मुझे देदिगे हम तो हिंस प्रभाकर मैं तुझे कितनी बार समझाओं तेरी डैडी हॉस्पिटल जाके पेशेंट को देखेंगे या फिर डेली पोले स्टेशन जाके तेरी जमानत करवाएंगे कॉलेज जाके पढ़ने की बजाए गुंडागर्दी करता रहता है मां वो इंस्पेक्टर मुझे डाट रहा था मुझसे जादा डैडी को पागल कह रहा था दुनिया भर के पागलों का इलाज अपने हॉस्पिटल में ये करते हैं मुझे समझाने से पहले डैडी को समझाओ ज्यादा मत बूल तुम ज़रा शांत हो जाओ देखो बेटा रोट पर किसी अनात को हम कैसे छोड़ सकते हैं वो कौन है क्या है ये जानकर उसकी मदद करनी चाहिए यहीं इंसानियत का करतव्य है अनात लोग दिमाग से कमजोर होते हैं उसको होस्पिटल में ले जाना मेरा फर्स बनता है दुनिया वाले कुछ भी बोले मुझे इसकी परवा रहा है ये सब आपकी लाड़ प्यार की वजह से कल से तु कॉलेज नहीं जाएगा इसको आप अपने साथ ले जाईए और कंपाउंडर का काम सिखाईए तब जाके ये सुधरेगा मिस्टर नेरू आज के बाद मैं पुलिस स्टेशन गया तो मुझे जमानत देनी की आता है ना वो तो हमेशा हमें कुछ न कुछ कहती रहती है दुखी मत हो बेटा है ये ले पकट अपने दोस्तों के साथ जाके इंज्वाई कर एई गुस्सा क्यों कर रहा है मैं गुस्सा करूंगा अभी तो आप ऐसे दोगे हाँ कर दोगे पोलिस पर हमला करके भागने की कोशिश की एंकाउंटर में मारा गया केस की फाइल बना दो हमने या जोटे लिए प्रेकर आप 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 इस तड़क पर के काटने माला कौन है लगता है कॉलेज की लर्किया है सर मैं श्वेदा के कॉलेज के प्रिंसिपल बोल रही हूं वो हफती में तीन बार भी क्लास अटेंड नहीं करती है पैरेंस लोग कंप्लेंड करते हैं कि उसने अपनी सारी सहीलियों को बिगाड़ा है आप अपनी बेहन को थोड़ा सा कंट्रोल कीजे सर वरना उसका फ्यूचर खराब हो जाएगा ओके मेडम, I will check them Excuse me, madam, गाड़ी में बैट जाएगे What? हाथ से आप कहीं भी जाएगी, तुम आपके साथ चलेंगे Who are you? हमें सर ने बेजा है तुम्हारी सिक्यूरिटी के लिए Shit! भाया, मैं क्या अभी भी छोटी सी बच्ची हूँ जो मुझे सिक्यूरिटी की जरूरत है I can't go with them, okay? You must go with them आर यूना, भाई भाया, मैं रोज कॉले जा रही हूँ या नहीं, यही च्रक करने के लिए आपने सिक्यूरिटी अरेंज किये न? हाँ, तुम्हारा भाविश्य पता है, तुम्हारा पढ़ना जरूरी है आज के बाद तुम जहां भी जाओगी यह लोग तुम्हारे साथ होंगे शेह अलो श्वेटा, हैरीबोटर के निकिन लिए या चल्ड़ी आओ ए आ रही हूँ ना, चल्ड़ा गभी ज्चेए मैं ए रंड़ा रूड़ा लड़की को हमारे हवाले करो चला जड़ है तोट जा बगा है करो तो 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 प्यु gat घर जाए व happens उप जॉह उरुहू उपसे तक हμέने है खप हम एत्र तो एक मैं झी का विअ तो जुप अरे यह तो प्मालना है चलो उसको बचाते हैं चलो चलो यह क्या है बच्चों के खिलने वाला गन दिखा कर मुझे डाना रहे हम लोग पुलिस वाले हैं हाँ पुलिस वाले सॉरी सर आप लोग वर्दी में नहीं थे और लड़की का पीछा कर रहे थे तो तो गुंडा समझ के मार पीट किया वेरी सॉरी सर इन्होंने कहा न अंजाने में मार पीट किया छोड़ो इन्हें जाने दो मैडम आप चुप हो जाईए ऐसा ही टपोरी लोग आप जैसे लड़कियों के सामने हीरो गिरी दिखा कर बाद में प्यार मुहपत बिल्ड़ अप करते हैं सर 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 यह क्या ड्रामा है अब तक मुझे आइडिया नहीं था अब तो आपने आइडिया दे दिया मैं फ़लो करूंगा स्वीटी आई लाव यू जानता है कौन है यह एंड काउंटर इस्पेस्टेस रवी संद्रा की बहन है यह तेरे को एंड काउंटर कर देंगे स्वीटी आई लाव यू, आई लाव यू, आई लाव यू, आई लाव यू, स्वीटी डालिंग, तुम अपने भाई से ड़ना नहीं, मैं हूँ जब भी तुमारा मूड होगा तो मुझे बताना सम्झी, ओके, दोनावला गूमने चलेंगे बहुत सुन्दर दिख रहा है, इस गेट अप में पेपर में दे दिया तो, तुझे लड़की देने के लिए कोई नहीं आएगा सर सर इसे छोड़ दीजे, बहुत अच्छा लड़का हैं जाने में गल्ती की थी, माफ कर दीजे सुरे, तुम लोग इसके सपोर्टर हो, हाँ सर, यह मेरा फ्रेंड है, इसको कुछ हो गया तो हम रहने ही पाएंगे ओहु, इससे छोड़ दिया तो यह कमिशनर की बहन से प्यार करेगा, लगता है तुम सब पुलिस वालों की बेटियों से प्यार करते हो है इंस्पेक्टर, वाट इसस? मैठम, आप यहां क्यों आई है? मैं यहां पर सब की जमानत लेकर आई हूँ आपको प्रॉब्लम दिया, इसलिए इन सब को अरेस्ट किया है मुझे प्रॉब्लम दिया, ऐसा आपको किसने कहा? मैंने तो इन सब की कम्प्लेन नहीं की थी, फिर आपने अरेस्ट क्यों किया? आपके सिक्यूरेटी ने कम्प्लेन दिया है अरे ये लड़की तो हमारी ही तरह बात कर रही है, लगता है उसके भी कपड़े उतार कर बिठाएंगे जमानत के पेपर दीजिए ये लिजे सर बहुत बहुत धन्यवाद, इस बार आपने हमें बचा लिया थैंक्स स्वीटी हें, थैंक्स तो मुझे तुम्हें कहना चाहिए क्यूंकि पहले यी बार किसी लड़के ने हिम्मत करके मुझे आई लव यू कहा है और वो तुम हो आई लव यू तू फिर मिलेंगे प्रभाकर, बाई रुको अरे ये लड़की भी मैं तो सिक्यूर्टी के सामने मजाग में आई लव यू ऐसे ही कह दिया था ये तो एकदम सीरियस हो गया तो गया या तुम अपने हाथों से खिलाओगी तो अच्छा लगीगा खिलाओगी ना अरे तेरी बखवास बन कर है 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 जल्दी खतम का टॉर्चर पार्टी धिरी आरी है अरे जल्दी से मूँ चुपा ले परना हमें परेशान करेगी ए तुझे मूँ चुपाना है तो छुपा हम क्यों मूँ चुपाएं हाई हलो हाई तुम तो मुझे आलव यह कहके चले गए पर मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ बताओ ना क्या करूँ देखिये मैडम उस दिन सेक्यूरिटी के सामने मैंने मजाक में कह दिया था उसे आप सीरिसली मत लीजिए क्या कहां समझता क्या अपने आपको तू क्या आपने आपको बहुत बड़ा हीरो समझने लगा है कॉलेज जाती हूं तो पीछा करते हो बस्टॉप पे लव लटर देते हो कभी तुमने अपनी शखल देगी आईगी मैं प्लीज छी छोड़ो मेरा फोन नमर लेके मुझे फोन करते हो जब बन चाहे ताब SMS भीजते हो क्यों अब तुम्हारा मुह क्यों बंद है आइंदा मुझे कोई भी लव लटर दिया या मेरा पीछा करने की कोशिश की न तुमने तो मैं तुम्हें जेल में हमेशा के लिए बंद करा दूंगी मुझसे कहता है कि मैं इसे आलव यू नहीं कहूंगी न तो ये बदले में मेरे फेस पे ऐसे डलवा देगा इसकी कमर इतनी खुबसूरत है तभी तो तुने आलव यू कहा होगा लड़की का चेहरा देखकर तो फेसल गया क्या रे ये प्राब्लम तो मेरी है मुझसे पूछ न ये सब जानकर भी क्यों इससे उलच रहे तु ये मेरी प्राब्लम है जा यहां से भू उठा के चला आय हालो प्रभाकर कोई दूसरा आत्मी मुझे छेड़े तो तुछे गुस्सा आता है इसका मतलब तुम मुझसे प्यार करता है ना देखो मुझे तुमसे प्यार व्यार कुछ भी नहीं है किसी लड़की के साथ हैसा होगा तो मैं यही करने बाला हूं बात समझ भी आई हां सम चलती हूं है किदर फॉसका है अब हुआ कि लड़का सो गया है तो मेरे पास आदो हुआ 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 है मेरे भाईया एक अच्छा सा लड़का ढूनकर मेरी शादी कराएंगे तुम कोई दूसरी ढून लो खोए हुए चान यह बहकी बातें करना बंद करो और सुनो जल्दी से आ जाओ ठीक है तुम मजबूर कर रहे हो इसलिए आ जाती है लेकिन इन चार पहलवानों का मैं क्या कर हूं उनसे मैं कैसे बचू हूं हलो है कमिशनर बोल रहा हूं शोयता कॉलेज के अंदर गई है ना हम ठीक है तुम दोनों जल्दी से कमिशनर आफिस में पहुंचो ओके सर ने क्या कहा सर ने अर्जिन बुलाया है सर तुम लोग अचानक कैसे आ गए सर आपने ही तो फोन किया था मैंने तुम्हें फोन किया सर आपने ही तो फोन करके कहा था कि कुछ अर्जिन्ट है आ जाओ हलो जी बहिया श्वेता कहा हो तुम कॉलेज में हो बहिया क्या बात है बहिया बहिया मेडम क्या हुआ वेट मशीन आपको क्या बता रही है वेट किया मैंने कॉइन डाला मगर कार्ट नहीं निकला मैडम तुम्हारी यह लाइट वेट के लिए सिर्फ लाइट जलेगी कार्ड नहीं आएगा देखो बेटा तुम जितने बार भी इस मशीन पर मारोगे एक मगर नॉट वोकिंग का बोर तो रखना चाहिए ना इस एरिया के गुंडों से सामना करने की हिम्मत किसमे है वो लोग इस थीटर के मैनेजर को डरा धमका के इस वेट मशीन को यहां रखते हैं और रोज वो लोग 500-600 रुपे कमाते हैं अगली बार इस मशीन में पैसा डाल के धोगा मत खाना नीचे उत्रों अब तुम क्या करोगे नीचे तो उत्रों मैं बताता हूं तुम्हें को कैसे ढूंड निकालना है तो ने इसको क्यों तोड़ा आज के बाद कोई धोखे में नहीं रहेगा तो बहुत बड़ा भाई है क्या तेरे साथ लड़की इसलिए होश्यारी कर रहे गया लड़की नहीं होगी तो भी करूंगा मैं अरे यह तो डिर्शाना बन रहा है इसके हाँ से पैसे लो और तोड फिर्शाना बाहा है चाल जसमाए तो पिर्शाना बनल ऊखिए से रादन बनले कर दोड़की चिसे जख्teen हैं ड्नली जवाफद जब दोल एजना है भी बाद मिंसे फिर्शाना थिर्शानों ड्नली नहीं हो चृइब का इससे उषकशाना प्यूज से घ Keात क्त प्यूज प तुम जाओ भाया अच्छली उसने जाओ मैं वो जाओ जाओ सर, बीच में जगडा करने के वज़े से जुवू पॉलिस ने सेविंटी फाइव विसीपी आक्ट से तीन बार आरेस्ट किया है वर्ड कमिश्टर गायगवार को मार के जखनी किया 341, 343 आईपी इससे आक्ट कहता है वर्सोव पॉलिस ने दो केस दर्स किया है रोज किसी अपराद में पॉलिस टेशन जाने वाले एक गुंडे के साथ प्यार कर रही है तो अब तक मेरे एंकाउंटर में क्रिमिनल मारे गए हैं इस लिस्ट में तेरे प्रेमी का नाम नहीं आना चाहिए आपका एक ही लड़का है प्यार व्यार के चक्कर में पढ़ा तो आथ की चिता में आग देने वादा नहीं बचेगा एंकाउंटर अवी चंद्रा आथ के लड़के को शूट करके टेरिरिस्ट बनाकर फाइल कोस कर देगा आज के बाद से उनकी बेहन से ना मिले यही समझाने आया हूं मैं समझा रभा कर जी हाँ ओके उस लड़की का नाम है श्वेता वो मुझसे प्यार करती है मैं भी तो उससे प्यार करें यह हमें पसंद नहीं है आपको जो पसंद हो मुझे बताइए मैं उससे प्यार करूंगा प्रभाकर हम सीरियसली बात कर रहे हैं क्या डैडी आप भी बाकी पैरेंट्स की तरह प्यार के दुश्मन हो गए जो आया था उस पुलिस वाले ने आपको डराया क्या डरिये मत मैं सब देख लूँगा उसका पीछा छोड़ दो हमारी बात मान लो अगर आपकी बात मानी तो मैं पागल होकर आपके हॉस्पिटल में एडविट हो जाओंगा यह चलेगा अगर तू पागल हो गया तो संभाल लेंगे मगर तुझे कुछ हो गया तो प्यार करने वाले किसी से डरते नहीं है मॉम आप जैसे लोग स्टेटोस्कोप से हर्टवीट को सुन सकते हैं मगर जजबात को नहीं समझ सकते देख प्रभाकर या तो उसको भूल जा या फिर हम लोगों को भूल जा मैं अगर कहूं कि आप डैडी को भूल जाए तो आप भूल सकते हैं क्या रहे तू पागल येसी बात कर रहा है मैं पागल हूँ आप है पागल हमेशा पागलों के साथ रहते हैं आप जैसे इंसान प देडी मानी जो कहा क्या देडी मैं उसर लर्की को भोल जाँगój बोल जाँक blender अगर मैं आपका बेटा नहीं हूँ ऐसा अब बोलेंगा देडी देडी सॉरी तो しसे रपिधां आव पटया हूँ आओ सच्छे बेटा, तुँ हमारा बेटा नहीं है, तेरे डेटी, मेंट्यल होस्पिटल में बरती है इनकी एक्टिविटी सही नीची, इसलिए हमने शॉक ट्रिट्मेंट दिया है, अभी सो रहे हैं, मैं चलता हूँ यह मेरे डैडी है, और मेरे मा कहा है मैं और करीमा मेडिकल कैम खतम करके घर की तरफ आ रहे थे क्या हो गया भाई? लगता है कुछ प्राब्लम हो गया सर् क्यों रगू, आने से पहले चेक नहीं किया था क्या? क्या हो गया जी? कुछ गडबड़ी बता रहा है इनको बचाए, इनको बचाए इनको बचाए न, देखिये न क्या हो गया इने उनको बचा लीजी, बचा लीजी उनको कुछ नहीं होगा आप में किजिए बचा लीजी, मेरे बचा लीजी का कुछ लोग हमें मानने के लिए हमारे पीछे न, पड़े आप चिंता मत किजिए, उनको कुछ नहीं होगा तेरे डैडी को तो हमने बचा लिया मगर उनका दिमाग चला गया वे पागल हो गया उनके बारे में हमने पेपर में देने की बात सोची मगर तेरी माने कहा कि उनके बहुत सारे दुश्मन है इसलिए हमने पेपर में नहीं दिये और हमें भी एक उलाद मिल गई इसलिए हम भी तुझे अपना बेटा समझ कर पाल रहे थे अगर तुझे तेरे डैडी के बारे में पता चलता तो तू हमसे दूर चला जाता यही सोचकर हमने तुझे नहीं बताया तेरे डैडी के पास से हमें और कुछ नहीं बलकि यह मनी परस मिला जिसमें यह बच्ची की तस्वीर है देखो परिशान मतो प्रभागर तुम्हारे डैडी के ठीक होने के बाद हमें पता चल जाएगा कि ओ बच्चा कौन है यह तेरा ही प्राब्लम नहीं हम सब का प्राब्लम है ए तुझे इस हाल में देखके हमें भी बहुत दुख हो रहा है मेरे डैडी के ऐसी हालत के लिए कौन जिम्मेदार होगा हालो फोन उठाओ प्रभागर प्रीज मच से बात करो क्या हो गया इसे इसनी बात मुंक्या उठाई नीदा है श्रुट लगेज दिखो तूमच, तूमच कौन है बे तू बड़ावे चित्र लग रहा है मदर इंडिया केसने दखका मारा ए मिश्टर तूगोजे या वोट दू यू वांट यूर पास्पोर्ट प्लेज पास्पोर्ट, कॉम आण टेक इट ये तो राशन कार्ड है येस, मेरे जैसे बड़े आदमी के लिए ये है पास्पोर्ट मगर ये फेस और इस फोटो में अंतर है, रूप बदला है क्या? आने से पहले सही था, आने के बाद ऐसा हो गया है किदर है? मिल गए हो, आईए, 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 विल्कम टू इंडिया दमाजी, विल्कम क्यो दमाजी आप अकेले आए हैं? सुवर भीड जमा करके आता है, मगर शेर जब आता है अकेला आता है ये क्या, ना को लिपिस्टिक लगात रखा? ये लिपिस्टिक नहीं है, पीछे से किसी ने धक्का मारा, तो मेरे नाप में छोट लग गई, और ये कह रहा है मैंने रूप लगाता है काउन बोला मेरे दमाज को रूप बदला? तो स्वीट सुपर स्टाइल में ओके जेंटलमें, यू कन टेक यो राशन पासपोर्ट ये होई ना बात अंकल, अभी तक अपना इंडिया बदला ने तेरे देश जैसा नहीं है ये पॉलिक्टिक्स, रिश्वत, ब्लैक मनियस अब इंडिया को पीछे कर रहा है ओके, मैं आ गया हूना, ब्लैक को वाइट कर दूँगा वो कैसे? पेंट से ये गउन है? ये आपता है सेकेटरी वेलकम सर को आपकी सेक्यूरटी सेक्यूरटी मुंसी पल्टी वाले लग रहे है आपके फ्रेंड प्रभाकर के पिता जी के बारे में जानना मुश्किल है यहां आने वाले हर कोई पेशेंट को किस करण से आया है देखते ही पहचान लेता हूँ देखो यह प्यार में पागल हुआ है प्यार प्यार करता रहेगा जो डिरेक्टर बनने में नाकामियाब होते हैं वो एक्शन कट कहते रहते हैं समझ गए उसी तरह चैनल मुखी फिल्म देखके आने वाला लाका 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 बोलेगा मगर यह आदमी किस वज़े से पागल हुआ हम बता नहीं सकते अरे हर रोज गेट अप चेंज करके आता है एक दिन डॉक्टर बन जाएगा किसी दिन कंपांडर बन जाता है कभी लायर बन जाता है मुझे उसका असिस्टेंट बनना पड़ता है आज किस गेट अप में आएगा बोन जाने परशुराम सुरंद्रपाल तुम लेट से जाओ कैप्टन प्रभाकर तुम राइट से जाओ मिस्टर चौधरी तो मिस्ट्रेट आजाओ ओवर एस याराम अभी मुझे पता चला है कि जैशंकर जेल से भाग गया है उसको किसी तरह पकल के शूट करना है जैशंकर को मरे कई साल हो गया है अब यह शूट करने को कह रहे है वो देखो वो गुंडा अटों से भाग रहा ह मेरे पिशाओ अरे रुको अरे तुझे जैशंकर समझ कर सूट करने आ रहे हैं जा तू जाए यहां से अरे जादिकर मर्ला है क्या तुने ओठो को जाने क्यों दिया उसको पता चलिया अब एस पी परशुराम हो मेरी जीप निकालो मैंने जैशंकर को नहीं पकड़ा तो मे किसी से बात तक नहीं करता अरे तुम लोगोंने लवर से बात की नहीं क्या या ठूलों की बात करता था है वह गोली हिसमे का खता लगाने तक मां किसी से बात नहीं करूंगा आज मेरे भाई NTR का जनम देन है, आज मैं तुम सब को स्वीट खिलाऊंगा तुम्हारे डैडी को बाहर लेकर जाना मुझे जरा भी अच्छा नहीं लगेगा वो कैसे रहेंगे, क्या करेंगे मुझे कुछ समझ में नहीं आता तुम ही जरा इस बारे में सोच लो कि उन्हें बाहर ले जाना चाहिए या नहीं डैडी उनका सारा जीवन हॉस्पिटल में रहकर बेकार चला गया इसलिए मैं उनको बाहर गुमा कर लाऊंगा, तो उनमें कुछ तो बदलाव आएगा आज आपका जनम दिन है क्या बहरा चीबात है मेरे भाई का जनम दिन है, आज दुपर पर हमारे साथ खाने आ रहा है उनका ख्याल तुमको ही रखना होगा, समझ गए? आपका दिमाग खराब हो गया, NTR को मरे कितने साल हो गया आप कुछ भी बात करते हैं, यह सब पागल लोग आपकी बात मानेंगे क्या? आप रहे बाप रहे मर गया क्या हो गया तुमको? मैं आपको अपनी परिशानी कर से बताओं? या मेरा तबादला करो या इस पागल को यहां से निकालो आज मेरे भाई NTR का जनम दिन है, स्वीट लो, स्वीट लो NTR खाने पर आ रहे हैं, NTR को मरे कितने साल हो गया NTR को याद करके लोग उनकी फोटो की पूजा करते है NTR के जनम दिन को अपना जनम दिन समझ कर मनाते है और यह कह रहा है कि आज उनका जनम दिन है और उपर से कह रहा है कि NTR खाने पर आ रहे है यह जो कह रहा है, वह सही है NTR का जनम दिन है NTR भाई आज खाने पर आ रहे है प्रभाकर कहां है? दो दिन हो गए, उसने मुझ से बात नहीं की है अपने डैडी के साथ हास्पिटल गया है ठीक है, मैं आती हूँ श्वेता, श्वेता श्वेता, बस में जल जल दियाँ, प्रवाकर बाहर जा रहा है सुनिए, ये श्वेता कहां चली गई? थोड़ा दूना, टैडी, थोड़ा सा लेलू MTR भाई आने वाले, मैं उनी के साथ ही खाना खाऊंगा जासी की रानी, नमस्कार, आपका घुड़ा का है मैं फोन करूंगा तो आ जाएंगे उन्होंने मुझे फोन करके बताया था उनके साथ महात्मा गांदी, नेरू जी, सुभार चंद्रबोस, मदुबाला सब आ रहे है मतलईना कुमारी इंसे पूछो थोड़ा खालो ना डेडी तुम अपने आपको समझते क्या हो मैंने तुम्हें कितनी मार फोन के अपर मेरा फोन नहीं उठाते हो और यहां पर बैटकर इस पागल के साथ बाते कर रहे हो मुझसे जादे तुम्हें ये पागल प्यारा क्या देखो बैटी तुम जिसे पराया कह रही हो पराया नहीं है अब तक प्रभाकर डॉक्टर साहब को अपने डेडी समझता था पर वो उनके डेडी नहीं है प्रभाकर के डेडी ये है थोड़ा ने लूना डेडी थोड़ा सा खालो थोड़ा सा थोड़ा सा कि मचे मालन नहीं था कि ये तुम्हारे डेडी है मचसे गलता है बड़म चलिए हां से मैडम हमारे साथ चलिए साहब बहुत नाराज है थुरण चलिए हॉस्पिटल में आकर आप लोग अप्रा क्यों कर रहे हो है तेरे डेडी पर हाथ उठाता है अगया कि अगया ए तो मेरे घर क्यों आए मैंने आपकी बेहन से प्यार किया ये सच है अगर मैं चाहूं तो अभी इसी वक्त आपकी बेहन को मंगल सुत्र पहना सकता हूँ मगर मेरे लिए आपकी बेहन उसका प्यार महत्पूर नहीं है 20 साल के बाद मुझे मेरे पिता मिले अभी उनका दिमाग संतुनित नहीं है अभी सिर्फ मुझे डैडी को देखना है मेरे डैडी के ठीक होने तक वही मेरे लिए सब कुछ है ना कि प्यार शादी परिवार और दुनिया अगर आप अपनी बेहन के शादी करवाना चाहते हैं तो शौक से कराईए मुझे जन्म देने बाले पिता के लिए मैं अपने प्यार को कुर्बान कर सकता हूँ आज के बाद मुझे अपने आदमियों से डराना धंकाना बंद कर दीचे समझ गयना आप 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 सॉरी साउधान रेना प्रभाकर कोई भी प्रब्लम होगा तो मुझे फोन करना है मैं तुम्हारे भरोसे पर भीज़ता हूँ ठीक है साथ अज कल के बच्चे अपने अच्छे भले माबाप का भी खयाल नहीं रखते हैं और एक तु है कि अपने पागल बाप के लिए प्यार को छोड़ने के लिए तयार हो गया हुआ क्रेट चलो यहां से सुनो राजू इसे बाल बिलकुल भी नहीं काटने हैं नहीं काटने हैं काटने हैं काटो कि यह क्यों खड़ी है इसको भी लगाओ कि अज़िए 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 इस लड़की को आप में किदर देखा देखा था बहुत पहले मंदिर में मंदिर में देखा तुर ने शादी क्या या अमेरिका नहीं इंडिया है पूर फैलो सब लोग घर में लड़की देखके मंदिर में शादी करते हैं मैं मंदिर में लड़की देखके घर में शादी करूबा समझे या कम ओन दबाओ गंटी बजाओ कौन है या तू गोजी कौन हो तू मेरी बेटी वो चुमा दे रहा है एक्स्प्लेइन अमेरिक मैं बड़ी-बड़ी बिंटिंग बनाते करोणों कमाने वाले इंडिया में डेवलप करने आया है यह बहुत बड़े आत्मी है मैं कुछ नहीं जानता है मेरी बेटी यह इनका कलर बरावर मैच नहीं होता है क्यों मा मुझी काला क्यों पैसक पाद आकीयो वोके चादि करने के लिए अक शर्त है क्या शर्त है ध्यार के लिए मैं कॉली शर्त माने यह लिए तक बाड़ी बदल जाएक उसको के लिए अंदर लेके गया क्या कर रहा है पता नहीं तिमसे लेए पूछा मैं इसके के ला से मंगाया इसको बाड़ी में मसाज करने का in case लगाता हूं तो हम तो बदल जाएंगे अब देखो ड़ुन चुरू हो गया है माद बदल रहा है न अच्छार्ट को सुपट अगई वह कुछ नहीं है मैं दस साथ से लड़कियां ढूंड रहा हूं सिर्फ बाते ही होती है जैसे ही पता चलता मैं यहां काम करता हूं मना कर देते हैं आज डॉक्टर साहब ने लड़की दिखा के मंगनी कराने का वादा किया है इसलिए मैं यह सब कर रहा हूं तो दमात लुद भाई घ्यानी लगता है है logistics मिल जाया हूं घर संथियुक्र क्यों लड़की पसंद है मुझे तो हिरोईन लगतियों मिल जाय पर सम् valाइन क Geschmack की मुझे पसंद आता है अपर देर किस बात की हाई कर देते हैं लेकिन इसको पसंद नहीं यह क्या कर यह लफड़ा करेगा ना नहीं आप पसंद है तुझे गाना आता है नहीं हाँ कह रही है हाँ बज गये डांस करना आता है नहीं आता है डॉक्टर साथ सवाल बहुत हो कि आप शगुन दीजिए ना हाँ ठीक है मुझे डाउट है मर गया पिता तो तुझे पकला था तो तुने कहा था मेरी दीजिए एक लचल पफिष्टि मेरी पाज़ी होगा। ये बता पागल आजमिए तेरी चौती बीवी है क्या रहे हां से मारे दो चोटिनी लगेगी इस नारियल से मारी है एक तो मेरे पास सौर रुपय ही है अड़ेस्ट कर जाना चुर्म है पैसा नहीं दिया तो अंदर कर दूंगा रिश्वप लेना गलत है न तुम्हारे डैडी सिगनल पर खड़े ट्राफिक अवलदार से जगड़ा क्यों कर रहे हैं लगता है मेरे डैडी ट्राफिक में थे आप कौन मैं कौन हूँ इंस्क्रेक्टर जल्दी आ है अरे ड्यूटी पर प्लिस वादे पर हाथ उठाता है है हावल लार इतना हो पकड़ो इससे क्या बोला बेंटल पेशेंट है तुसे यहां सवड़क पे क्यों छोड़ा हुआ है यह सौर्फ है सौर्फ है ओ यह लीजे चलो जल् बाया लगता है मेरे डेडी रेस्टोरेंट के मालिक थे रेस्टोरेंट के मालिक होंगे या रेस्टोरेंट में काम करने वाले होंगे यह लगतार कोई चेपिंग ओफिसर आया है जाके मिलिचर को बताते है उदर देख बढ़िया मेरे डेडी खाने की चीजे चेट कर रहे ह लगता है वो हेल्थ इंस्पेक्टर थे खाना बनाने वाला भी अपनी बनाई हर चीजों को चक्के देखता है इसमें तुमने क्या डाला है नारियल सर नारियल इसमें नमक कम है करें लोगों को निदा क्यों पर विश्वास नहीं है इस देश को आजाद कराने के लिए उन्हों और हमें आजादी दिल्वाई गांधी नहरू सुभास शंबोस इन महान दोगों को आज भूल चुके हैं आज आने में देर हो देश में नमस्कार लेकिन आजकल तो पार्टिया की तरह पैदा हो रही है यह सारी पार्टिया देश के लिए नहीं बलकि अपनी जेभर्दे के पैदा हो रही है उनके अंदर देश्वक्ति ने रहे गई है अन्याय बढ़ रहा है यह सब देखकर हमें बहुत दुख हो रहा है आज हमारा देश किस तरफ जा रहा है हमें आकर बढ़कर कुछ करना होगा इस देश को बचाने के लिए हमें नमस्कार मैं नहीं जाता कि आप लोग कौन है मगर मैं आप लोगों से बात करना चाहता हूँ हमारे महान निटाओं ने अंग्रेजों से लड़कर आजादी दिलाई मगर हमें उससे कोई फायदा नहीं हुआ हरी देखा कितना अच्छा इस पीस दे रहे है मुझे तो लगत बहुत अपसोस हो रहा है आप लोग सुतंद्रता सैनानियों के लिए खादीर देश पहन कर आए हैं सब लोगों की देश्वक्ति के सामने मैं बहुत शर्मिंदा हो रहा हूं आज के बाद मैं कभी विदेशी कपड़ा नहीं पहनूंगा यह आप से वादा करता हूं हुआ हुआ इसके बाद में अपना कोट उतारोंगा कोट भी विदेशी कपड़ा है नै क्या है अग्या है यह आपको क्या बताओ विदेशी वस्तिरों का त्याक करना चाहिए कहकर स्टेज परी कपले उतारे बेरिवाद्स को लेकर तुरंस मजी जिने के लिए देद करेंगे मिदा नीजने वाला को फिर टीट्में नहीं चाहिए कि इतने सालों से मेरे नजरों के पीछे जो टीट्में भूब बस तुम मेरी बात सो सुनौ नहीं चाहिए मेरी आखों के सामने, मेरी आखों के सामने treatment के नाम दर डुख देने वाले तकलीप देखकर मैं नहीं सेपाऊंगा नहीं यह देखकर मेरा दिल दुखता है डेड़ी जितने साल इनों दुख जेला वो बहुत है डेड़ी, वो बहुत है मेरे ख्याल से प्रभाद के डेड़ी को आयरवेधिक treatment देना चाहिए जो लोग भी ऐलोपेथी के treatment से सही नहीं होते हैं, वो आयरवेध से सही हो जाते है मेरी नजर में केरला के तिर्चूर में एक गाउं है, जहां मानसिक चिकिस्ता होती है वो भी आयरवेधिक तरीके से, XPM बाजपे, हीरो रजनी कान जैसे बड़े बड़े लोग वहां जाके treatment करवाते हैं और एक बात, मेरे एक senior officer का accident हो गया था और वो अपने खोश खो बैठे थे 12 साल तक ऐलोपेथिक treatment चला, लेकिन उससे कोई फाइदा नहीं हुआ तब मैं उनको लेकर केरला में गया और आयरवेधिक treatment करवाया छे महिने के अंदर ही वो सही हो गये मैं ऐलोपेथि को कम नहीं समझता हूँ, लेकिन एक बार ट्राई करने में क्या हर्ज है अब ज्यादा मत सोचिए, हम अपने बेटे के लिए एक बार कोशिश कर लेते हैं चलते हैं, मैं नहीं जाओंगा सब आपकी अच्छाई के लिए के रहें, आपको जाना चाहिए मैं कहाना नहीं जाएंगा, मैं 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 ज अब चिंता मत किजी में दवा दे रही हूं इधर दो लगता है गहरा सब्मा पहुचा है ओ भी दो तुम उस पेशेंट को देखो मैं अभी आता हूं बहुत गहरा सब्मा है अब कैसी है उनकी तब्यत उनके सर पर चोट लगी थी जिसकी वज़ह से वीश साल से दिमग की नसें प्रफर काम नहीं कर रही है इसलिए नस को काम करने के लायक बनाने के लिए ट्रेटमेंट करना पड़ेगा इस ट्रेटमेंट से उनकी आदस्थ आ जाएगी आजायगी आवला का तेल नम खिली वस्ति शिरोवस्ति ये सब चार महिने तक प्रयोग करना पड़ेगा आप लोगों को इनके साथ चार महिने साथ में रहना पड़ेगा अब आप समझ गये होंगे आप लोगों को कोई तकलिफ तो नहीं है ना हमें कोई तकलिफ नहीं है इलाज होने तक हम यहीं पर रहेंगे बस उनकी याददाश्त वापस आजाने चाहिए सब कुछ सही हो जाएगा भगवान पे भरोसा रखो हे इश्वार, हे प्रभू प्रभाकर, तुम लोग यही रुख कर ठीटमेंट कराओ जरूरत पड़ेगी तुम मुझे फोन कर देना मैं आजाओंगा सामने से अटो सर्थ आप मज़े भूल गया सब्सक्राइब गभी सब्सक्राइब इनके बारे में क्या जानते हैं जानता हूं आप जानते हैं ये कौन थे क्या थे बताईए ना बताईए सर्मेरे ड़ेडी कौन है बताई ये लग सब को ने वेलकम सर आये सर प्लीज कम नमच्छे नमच्छे क्या पुर्जुत्तम के लिए क्रुम है जानते नहीν ही है कि किसको कहां से टिकेट देता है मुझे सम्मान देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस इलेक्शन में वस्वाव से पुर्सुतम को सीट देता हूँ बैए आपका शुक्र प्षार होंगा इनका इलेक्शन का सारा खर्चा मैं दूँगा CM को बता दो अभी समझे की नी समझे हमारे साफ चाहते हैं CM अपनी इज़त पर ध्यान देकर अपनी सीट में बैटकर अपना काम सभाले हमारे साफ अपनी सीट पर बैटकर सारा काम सभालते हैं देख वो सुतम यह हमारा पार्टी से जुड़ा हुआ भी से है राज्यति में पद की जरुवरत है और कुछ नहीं, पद के बिना राज्यति नहीं होती, पद ही हमारी कवच है, पद के बिना हम जी नहीं सकते हैं बिहार में जो इलक्षन हुआ था, उसमें आपको धमकाने के लिए बहुत फोन आये थे, इसलिए आपका नाम है सर, ये सच है क्या सर? मैंने तो खाली अपना काम किया है, और जो भी काम करेगा उसका नाम तो होगा, ये तो मेरा फर्स था इस परिस्थिति में एलक्षन जितना जरूरी है इलक्षन नोटिफिकेशन के नियमों के हिसाब से सरकारी विभाग की संस्थाओं की उद्योगों की भरती नहीं हो सकती सेक्षन चगदा के हिसाब से पत्रिकाओं में रेडियो में टीवी चैनल्स में पब्लिसिटी नहीं करनी चाहिए सरकारी वाहनों का, उद्योगों का, सरकारी पार्टी को एलेक्शन में उपयोग नहीं करना चाहिए राज तो हमारा है यहाँ पे, चुप चप सुनने के लिए क्या इसी स्टेट को बिहार समझता है क्या राज में राज करने के लिए भुद्धी की जरुरत नहीं है, मगर पैसा जरूर चाहिए एलेक्शन कमिशन की परमीशन के बिना दीवानों पर लेखना और पोश्टर लगाना मना है रात को दस बजे के बाद पार्टी का प्रचार भी नहीं कर सकते नॉमिनेशन दाखिल करते समय नॉमिनी का सारा डेटेल और जायदात का वेवरण एलेक्शन कमिशन के सामने साप साप पेश करना पड़ेगा कौन है वो आदमी, कौन से कौन से है इंडियन पॉलिटिक्स के बारे में नहीं जानता है क्या इस इलेक्शन में वो अपनी ताकत दिखाकर खुद को हीरो बनाना चाहता है नॉमिनेशन दाखिल करने वाले नॉमिनी को तीन से ज्यादा गाड़ियों की अनुमती नहीं है हमारे शेर में जितनी गाड़ियां सब भूक करो बाइच जार गाड़ी लेकर नॉमिनेशन के लिए जाएंगे अमारी पार्टी के अखलकी मेज है वो क्या करेगा मैं देखता है कर दो कर दो कर दो कर दो कि अगल कि अग में Can 40 उसकारि हुआ कमिनेशन के लिए नॉमिनी अनुमतीत है भाकी एक गारवपन वापोश करूँल। मतर relação मत्री जि है मंत्री जी नियम नहीं जानते गारी आं वापस लेजाव आप तो मंत्री जी हैं आप तो कानून अच्छी तरह जानते होंगे नॉमिनेशन करने वाले नॉमीनी को तीन से ज्यादा गाड़ियों के अनुमती नहीं है कर देखावा करने की के वे अगया हुआ कि यू अपनी वीकल को सब्सक्राइब करती हो उसे देखावा करने के बताएं की कि अधंडाशन है इलेक्शन कुमिश्णर के पास जो पांवर होते हैं मैं उनने कभी पार नहीं करूग ऐलेक्शन के काम के लिए गवर्मेंट वीकल को यूज़ करना खलत है अगर आप नियम तोड़ेंगे तो सारी गाड़ियों को सील करके आपको अरेस्ट करना पड़ेगा देखिए आपको अगर अपनी गाड़ियों से प्यार है तो चुपचा पीछे हट जाईए तो और ना आगे आपकी सेवा करने के लिए आप लोगों की जिन्दगी में रोशनी लाने के लिए हम अपने प्रिये नेता को दोस्त कहने के लिए आमन्तिन करते हैं आईये से मुझे खुची हो रही है आप लोगों को देखें धन्यवाद चीफिल लक्षन कमिश्नर लक्षमन नाराण हो अपनी तागत का बिल्कुल गलत इस्तमाल कर रहे हैं अगर उसा ही निर्ड़े लेंगे तो हम सब उनको इज़त देंगे अगर हो हमारी पार्टी के अगर्ट मे अगर वाट बनाने की कि कशिए अब रोट बनाने की कोशिश कर रहा हूं मगर बीच में टांगणा रहा हो लक्षमन पानी पीने का पानी मैं हर गाव में वर्टर टैंग बना कर मदद करना चाहता हूं लोगों की मगर ओ काम भी उसने नहीं करने दिया इस चुनाव और अगर आप अगर आप हमारे कंडिडेट को भारी बतों से जिताते हैं तो मैं इस प्रपूरा भरूसा है कि आप हमारे कंडिडेट को जिताएंगे बारी बतों से इस पार हमारा कंडिडेट उस्तम जरूर जीतेगा और उन लोगों की जमाना जब्त होगी विजली काटने वाले कमिशनर की ज़िवी बिजली आने से पहले ख़त होनी चाहिए यह सब इलेक्शन कमिशनर का काम है सर लगता है अब उस्सेलेक्शन के बात करेंगे साथ उसने सिर्फ करेंटी आफ नहीं किया बलकि मंतर जी की बहिज़ती की है अपोजिशन पार्टी वाले बहुत स्ट्रॉंग है हमें कुछन कुछ करके एलेक्शन कमिशनर को रागते से हटाना करेंगा सर क्या नट राज तब्यत कैसी है क्यों मुझे बढ़ा के रखा है सर मैंने ठीक है गाड़े के अंदर फल है उसको लेकर आज तुमसे बात करने का समय नहीं है ओ आप कैसे हैं हर पेपर में आपी का फोटो चपा है मुझे आशिरवात दोमा मैं अभी तक खाना नहीं खाया आ आप और बहुत मिलके मुर्गी बनाई है आज इधर ही खाऊंगा तब तक मैं सहाब से बात करता हूँ राम राज मंत्री ने आप से मिलने को नहीं है क्या सोच रहे हैं साहब उनसे काओ मैं अभी आता हूँ लक्षमन नारायन जी इन्होंने आपको सब बताया होगा होने वाले इलेक्षन में मेरी पार्टी हार गी तो मेरी राज्यतिक केरियर खत्म हो जाएगा कल होने वाले इलेक्षन में मारी पार्टी को जीतने के लिए ब्लाइक ओड की जरूरत है अल्रेडी जिन लोगों को मैं लाया था आप अपने अधिकार का इस्तिमाल करके उनको रेस्ट कर चुके हैं उनको आप बाहर लेकर आईए मेरे लिए आपको ये काम करना होगा सुर्णी सर, इलेक्शन खतम होने तक वो लोग बंद रहेंगे कि आप बोगस वर देने के लिए लोगों को बाहर से लाते हैं ये देखकर मैं चुप नहीं रह सकता चलो मानता हूं कि इसमें दो करोड है और खंडाला में एक बंगला का पेपर भी है हाँ लीजी में प्राइव करने वालों के लिए सबक होनी चाहिए आज कर दो राजनीती में लोग पैसा देते वक्त अपनी फोटो खिचवाते हैं, ये सब तो आम बात है, मामूली बात है, जैसे पुराने पेपर को पड़के फिकते हैं, ऐसा ही सोच लीजिए, होने वाले एलेक्शन में हमारी इज़त का सवाल है, हमें अपने केंडिडेट को चिताना ह के लिज़त नहीं होगा, वहुआ सपोर्ट सबसाइए, ऐसा है, सलोगा बात है, हमें इज़ता है अंदर ले आ भात है हाँ तो आ गया हम दो दिन से नजाने कितने परिशान थे गास के लिए जा अंदर जाकर रख दे यह लिजी मेडम क का इंन संद्जी मेरा ंाम उजी जा सुचाप्ट कर अज थिसन लुट면, के लिए और sh Dynasty... अलॉवी है अलॉब में लॉब्ह थाफिए सब्सक्राइब करें देता हूं सर आपके लिए फोग है अलो चीफ एलक्षन ओफिसर लक्षमन नारायम मुझे लगता है कि तुम अपनी ड्यूटी अच्छी तरह से कर रहे हैं यह जोच रहे हो बगवान से जगड़ा कर सकता है मगर इस्राम राच से नहीं ड्यूटी पर ध् इस पिश्यषा नहीं देते हैं तुम सिधा अपने घर चले जाना और जाते समय रास्ते से दो कफन साथ ले जाना उधर तेरी ऑवर्त और मा दुम् है यह थो क्या भोल रहा है वाशे में जा कर रहृत अर्मा की अस्थी पाव भागल भुचि इसमें मेरी बीवी क्या गलती है बता पता अ कि कर दो मैंने कहा था न मैं छोटी मोटी धंकियों से नहीं डरता तू तो सिर्फ एक ही स्टेट का कैबिनेट मिनिस्टर है मैंने तो पूरे इंडिया में ना जाने कितने एलेक्शन करवाए हैं तू जितना खतरनाक आदमिये मैं अच्छी तरह जानता हूं आसाम में ओडिसा में से बात करोगे तो पांच्वे क्लास पढ़ा हुआ अगर तुझे इतना दिमाग है तो आई पेस पड़े हुए मेरे पती को कितना दिमाग होगा अगर तेरे बंग से मैं मर गई तो मेरी डेट बोड़ी देखने के लिए जूटिक खतम होने के बाद ही आएंगे ऐसा समझ र अचिन हो चुकी है और बोड के किंदी भी शुरू हो चुकी है शामला देवी तक से जादा लेज़िए है अब हम गये खाम से लगता है वहार जाएंगे कुमारी शाब्ला लेकर ये चुनाव जीत चुकी है आईए हम सम्मिलकर उन्हें बढ़ाई देखा आपके लिए शुब काम ना है अगर मैं गलती से गलती से चुनाव हारूँगा तो शहर में साड़ी पहंकर हर कली में खुमूँगा मैं साड़ी पहंकर हर कली में खुमूँगा साड़ी पहंकर हर कली में खुमूँगा सुनिये जी सुनीय जी मेरे माद माद मानिये मेरे बात मानिये मीटिंग में आपको आपने एक stip mental कियो मेरे बात कि हुआ है कि रूंद जाईए मच जाईए ऐसा मत किजिए सुनिये जी सुरी बात को सुनिये ऐसा मत किजिए जाए वीवा है वीवा क्या देख रहे हो जा करो कौने आप लुख कर लुख पर लुख लुख ले आप हाथ साड़ी बेहन कर घुम रहा है पागल हो गया है कि नंत्री जी उसकी माँ इस वक्त केली है हो कि कि अ क्षकर एड्य फास ला कि एक है कि एक कर के भाद करो छूरा कर व कार वा से ल특क माटनुरा वा सी हम्नुरा कर व कर व vậy माटनुरा है वार measurement में वह बड़ी बास बड़ीं है यह इनी लड़ीं हो नह कर दली है मैं इसको मार के साडी भैंदे से पहले उसको और उसकी वाइप को खत्म कर दो कि आसा करो है ने कि भी कि आप आप है कि यह ज़्दी जाना होगा सर जल्दी चलिये सर पर वग्या रूलिंग पार्टी वाले हारने का कारण वाद आपको मान कर रामराज ने आपको मारने के लिए आदमी भेजा है, सर। पुलिस है ने, डरते क्यों हो। कोर्मेंट भी उनकी है, पुलिस क्या कर सकते है, मैडम सर को आप भी समझाएए ना, लेकिन मा तो मंदर गई है। आप लोग मत किजिए आप निकलने की तेयारी किजिए सर उनसे डर कर हम शहर छोड़ दें क्या सर मैं आपके हाथ जोड़ता हूं मेरी बात मानिए मैडम आप भी समझाए मैडम प्ली समझाए यह जित करें तो सुनली चीन आप क्या हूँ उसके लिए नहीं तो मैडम को हस्पीटल आपके लिए जल्दी जाए सर जाली लाओ चलीओ हुआ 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 है हुआ है हुआ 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 थी हुआ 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 है है इसे इसकी मा को मारा वैसे इसे भी मार दो हां से मा को मार दिया सर आपको बताता तो बर्दाश्ट नहीं कर पाते इसलिए नहीं बताया सर हुआ हुआ हुआ! Aaaaaa articulate! Necí ! हुआ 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 हु Daaaaaaayy! है.. है! है hangi.. है.. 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 हाँ!! है, कर दीज जी कर ओ! हाँव!! खख़ जन्हालों के खाफ एुटांस पाफ़ारपी ब्ताफ़ार जिरे को जो खाफ़ारपी जा जा खाफ़ार अंदीनि के उता हो खाफ़ारा जाफ़ारा जिए जले जमारे जैसे करिपार्बार । हमसे टकराएगा तो यही अंजाम होगा ना मेरे डैडी को इस हाल तक पहुचाने वाले कहा है प्लीई सर मुझे बताईए नहीं प्रवाकर अभी नहीं पहले हम तुम्हारे डैडी के ठीक होने का इंदार करेंगे फिर हाँ बेटा इनकी बात सही है जया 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 करने के लिए आज ही आई है केला की रहने वाली है मैं इनको बताना भूल गया था कि साड़ी मत पहनो वो गलती मेरी है एक बात ध्यान से सुन बड़े मालिक को साड़ी से एलर्जी है इतने साल तक उन्होंने अपने पत्नी को अपने आखों के सामने ना आजा इसलिए रूम म सामने मत आना समझ गई ना अरे क्या समझ गई आपको मेरी परिशानी समझ बनी आ रही है बीस सालों से एक दिन भी अपने माबापको खुश देखने के लिए तरस गया हूं मैं माबापका प्यार क्या होता है मुझे पता ही नहीं इसका कारण है वो इलेक्शन कमिशनर अग आप उसकी बात तो सुनिये मैडम जी हमने मालिक का बहुत ट्रीट्मेंट करवाया मगर कोई फाइदा नहीं हुआ ये लड़की कह रही है केरला में आयरवेदिक चिकित सालह है वहाँ ठीक हो जाएंगे अगर आप कहें तो बेटा मैं तुम्हारी डाड़ी को सही सलामत देखना चाहती हूँ बीमा के कहने के मुताबिक केता में एक बहुत अच्छा और वेदिक चिकित सालह है वहाँ ले जाओ मरते समय में तुम्हारे डाड़ी को अच्छा होते हुए देखना चाहती हूँ ताकि मेरे मौत पर लेगों आसु तो बहाए है ए ये फोटो क्यों देखते रहते हो श्वेता मेरी किसमत में शायद माबाप का प्यार लिखा ही नहीं था मंमी की किसमत में ये तस्वीर नहीं और मेरी किसमत में मंमी नहीं कम से कम तुम्हारे डैडी तो साथ में है मैं अनलखी फिलो हुँ शोयता जब मैं पैदा हुआ तो मा दुनिया से चल बसी इतने सालों बाद पिताजी को पाया तुभी इस हाल में अरे अरे यह औरिजनल है अरे बापरे पूरी उनिवर्सिटी को खुले बाल रखना अच्छा लगता है तो मैं ऐसे क्यों नहीं रखता है अरे यह लड़की है और यह लड़का है तो अलग अलग होंगे लड़का है क्या मतलब दरसल इसके माता पिता नहीं है इसलिए हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि आप इसके पिता बन जाए और आप तो ध्यानी नहीं देते आप इसके पिता नहीं बन सकते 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 नहीं हम चलते हैं डैडी अब आप डैडी बनने के लिए त्यार हो गया है इसके लिए कॉंग्रुचुलेशन्स थैंक यूँ डैडी का मतलब क्या होता है यह बगवाण वी चली मंगल अमयद को पैनta दी अब आज हो हार पहना आओ हार पहना उड़े अब शादी हो तू पहना दो और शादी वह धर रह to और तु क्या देख राहर ममूटी गेट ऐब चेंजर करकरtake सैंटी एंक और क्या कर रहें सरम अंगल शुत्र तो Mangel Sutra क्या होता है आहां देखो अभी इसका मतलब नहीं पूछना Mangal Sutra मतलब mangal sutra mangal sutra कहा है ओ देखो उधर है वो ही है हाँ वह है तेरा डेड़ी बोल रहा है mangal sutra peynol हां विरपन मिल गया है तो विरबन नहीं है हार्व प्लेध कंड़ औररा मिल घंस है इस कड़ियों गेस Virginia गज़या सी साहिं इसला कंड़नहीड पीरसाथ है were भॉत बिवत लुवत अगरों करका रहे आप थेधे कंड़ bell चलो रहे समाल के उतारो आराम से पापा आराम से आराम से आराम से देखो प्रभा मैं तुम पर विश्वास करके इने बहार बेश रही हूं वैसे हम किसी को बाहर नहीं बेशते तुम इने ठीक से यहां पर लिया आना मैं गाड़ी में नमबर लिख रहा हूं मैं लिखोंगा तो मुझे पैसे मिलेंगे हाँ पैसे बहुत सारे पैसे चार पांचे साथ क्या हुआ डड़ी डड़ी क्या हुआ किदर जाए गाड़ी से उताता है टैंक फूल टैंक कर दो ही तो फूल किया था मैंने मेरा टैंक फूल है मैं कुछ समझा नहीं अच्छा यह बात प्वेश्प जाए बगल में जाए जाए आपको कौन सा चाहिए पसंद कर लीजी देखे हम लुँगा-धर्ण कॉल सोया है पागल कौने तू पेल मेरी दुकान गंदी कंदी अरे डैके तो शॉप के अंदर गय जल्दी आप इस थे सरS, उनकी दिमाग ठीट नेगी सर, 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 सर माफ दुआजे, मैं प्लिद, प्लिद, शान्त होगे सर, सर O lalala, o lalala, o lalala, o lalala, o lalala lalala उसको बीदो कि बाहर जाकर बात करो मालिक मैं भीमा बोल रहा हूं हाँ बोलो हम सोच रहे थे एलेक्शन कमिशनर मर गया मगर वो जिन्दा है यहीं पास में है आप जल्दी से आजाओ कि बात करने के बाद जब मैंने वापस दिखा तो कहीं नहीं दिखा मालिक मैं लेकिन उसे जल्दी ही दून लूँगा दिमाग नहीं है क्या मैंने जान बुचकर कुछ नहीं चोड़ दिया मैं पोन पर बात कर रहा था तब तक भीड आई और चला गया देख तो कुछ भी कर मुझे वह चाहिए प्रभा डैडी कहा है ट्रीटमेंट का वक्त हो गया है अभी लापकर डैडी रूमें दिखाई नहीं दे रहे तुम डैडी के साथ हुए सोचकर मैं बाहर आ गया मेरे भाईया का फोन आ था उन से बात कर रही थी यह क्या क्या श्वाता तुम उदर देखो ए तुम लोग प अधिया मैं बिरुपन नहीं हूं तुमने यहां से किसी को जाते हुए देखा गया वो उदर गया है फिरँपन को पकड़ने पानी की तरफ कर अधि कर दोब रहे है डैडी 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 अम ह्याह लेंको हमादे का दिमाग ठीक नहीं है हम लोग यह रहे हैं ट्रीटमेंट के लिए लेकर आए हैं अकले मार छोड़ी हैं इंको कहीं कुछ हो जाता तो वह तो मैं था कि अ ठाइक्स ब्रडर, बेनी बेनी ठाइक्स तु यह ठीक है ले जाए ठीडी आए चलिए नमस्ते नमस्ते दमा जी नमस्ते नमस्ते ओ ससुर जी मैंने आपके इमेज को डेमेज किया है इसलिए मैं अपनी लड़की की शादी आपसे करा रहा है सभी वक्त पर लड़के को ढूंकर लड़की आई जाती है तो ओके अगर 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 इस शहर में ऐसी कोई भी जेगा नहीं है जहां मैंने उसे नहीं डूंडा पर इलेक्शन कमिश्टर मुझे कहीं पर अगर उसको हर हाल में ढूंड़ो तेरी कोई भी बात सुनने के लिए मैं तायार नहीं हो चल्दी से ढूंड के साम देला वरना जिस तल्वार से उसे काटना है तो चे काट दूंगा सॉरी एक्सक्यूज मी एनी प्रोब्लम ने ने ऐसा कुछ भी नहीं है वो बस ऐसे ही इस प्रोब्लम दूंड जूंड़ो प्रोब्लम थाष्ड ने चन्दी से भी जड़ो आप क्योंकी क्योंकी अप्रियो आप यह इंक्ति संदी आप जाहिए रहे! क्या हुआ प्रदर? क्या हुआ? क्या हँआ प्रभ्रब्लम यह है कि कभी-कभी सब्दे में इनको ऐसे दोरे आते रहते हैं थेंक को सो मच क्या दियल अना मुख़व इसमें कौन सी लड़की है कौन सा लड़का है समझ में नहीं आता फिर आपको कैसे मज़ा आ रहा है मैं चाहे जिसको भी देखू तुम ही नज़र आते हो मुझे नीद आ रही है आप लोग तो राकी सावन का डान समझ कर देख रहे हैं सबी मुकोटा लगा कर नाच रहे हैं आप आ रहें की नहीं बाखी सावन का मेरी बेहन है देखो अपने पिंदा जी को संबाल कर लिया ना मैं चलता हूँ हाँ देखो क्या है की मालिक सेकरेटी को तुमने देखा नहीं पता नहीं कहा है काम में द्याद में डांस देखने आया हो क्या चलाओ हुआ मुझे बचाओ अरे प्रभा कहाँ है मैं उसके लिए अपने हाथं से टिपिक बना कर लेकर आई हूं प्रभाकर ने हमें टेस्ट करने के लिए कहा था हुआ है रैंकी हम आप हम देरा मेंस्विट चामने करेगा हुआ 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 अरे-अरे-अरे, क्या करना हुआ, चलाँ मेरे जाए अंटी, यूँ वर्थे, क्या मैं तरी आंटी लग्नी हूँ सब को यहां परिशान कर रहा है नहीं, वह मेरे डैडी है नाचना बंद करो, यह मेरे डैडी है सुनो, मैं केरला का मुख्य मंत्री हूँ मैंने नहीं पार्टी बनाई है और उसका नाम है केरला कांग्रेस पार्टी आप अपना वोट हमें दीजिए प्रभाकर, तुम लोगे क्या कर रहे हो पहले अपने डैडी को रूम में लेकर जाओ मैं अंदर ले चलता हूँ, चलिए डैडी मेरी पार्टी को वोट देना पता नहीं सब कहा है अंकाल हटो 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 दमाद आ रहे हटो हटो हेलिकाप्टर से आप आए, कौन है आप लोग शेर हमेशा के लिए आता है सुर हमेशा भीड में आती जैस्ते आप लोग ख़ड़े हैं देखा दामाजी हमारे कमाल को ओके जान से सुनो आपके शहर में जो स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल है जो बड़ा है उसे मैं छोटा करूँगा जो छोटा है उसे मैं बड़ा करूँगा पहले हमारे गाव में बस स्टेंड नहीं है पहले उसको बनवाईए अरे आप जाएए यहां से, आगा है हमारा काम बिगाड़नी आप लोगों को सिविधा देने आएं, मगर आप लोग इस लाइक हैं नहीं हो कटबंदिबाग खराब करने हमें मालूँ है क्या करना है, पहले जाएए आप यहां से मैं आप लोगों की भलाई करने आया हूँ और आप लोग बीच में टांक अला रहे हो ओके, ओके, मैं अंदर जाके अपने सेकेटरी से बात करता हूँ मुझे आपसे बात करना है, अंदर चलिए नो प्रॉब्लम, ओके आपसे फिर देरे बात कर दो आपसे पाँ आपसे जाए नो देरे आपसे दॉब्लम, प्रॉब्लम, जिए डमाजी, ओके या, अपके दॉम्टों डुब्लम, प्रॉब्लम, पहले भें पहले भें यह एक्सुज मी आप तो गोजी है ना अरे आप तो मरे नहीं यूर अंडर अरेस्ट ऑपके लिए कॉल लो कॉल अं किंस्फ्यों को हॉनते प्रदर है नहीं नहीं पने और पने प्रदर के लिए आए जैस्त के लिए TOM अभी पता चल गया, तुमी तुगो जी हो, चलो पोलीस टेशन, बोलो देखर पोलीस में पकड़ा गया मैं तो परेशान हो गया हूँ, किसी काम के नहीं हो तुम्लोग मेरी बात पर यकीन किजिए मालिक मैं सच कह रहा हूँ ए तुछुका, टैसी तार ओफिस, एलेक्शन ओफिस, कॉर्परेशन ओफिस, सब चेकर पूस्टाच किया और पूस्ट ओफिस में भी पूस्टाची मैंने, मगर उसकी कोई ख़वर ही नहीं है मालिक, बोलो इतने सालों से हमें जिसकी तलाश थी, वो मिल किया सच में? हाँ, वो देखिए तुमाने ये इस आलत का कारण यही है हम् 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 कौन चाहिए आपको? मिस्टर लक्षमी नारायन आप कौन है? मैं उनका साला हूँ हम् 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 क्या बात है? अभी अभी तुम्हरे डैडी से मिलने कोई आया है डैडी से मिलने? हाँ, कह रहा था कि वो उनका साला है डैडी का साला? रभा वो कैसा दिखता है पता है उसके दाड़ी मूच है है और दिखने में गुंडर जैसा लगता है पकड़ो, पकड़ो उसे पकड़ो अरे पती को मार कर चला क्या पकड़ो अरा मुझे कौन है तु कौन है? किदर से है तु बोल अरे तो विरपन है पकड़ो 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 अरे तो विरपन नहीं है प्रभागर क्या हुआ? कुछ समझ में नहीं आ रहा कोई मेरे डैडी को मारने आया था डैडी को मारने आया था? क्या हुआ? वाकिंग पर चलोगे? चलो क्या हूँ अपर भागर वह अभी यहां मेरे पिता जी को कोई मारने आया था यह कैसे हो सकता है यहां वी आई पी लोग रहते हैं इंपोसिबल तुम डरो मत हम सब तुम्हारे साथ ठीक है थैंक्यू मैं सभाल लूंगा देखो मैं तुम्हारे साथ हूं अगर कोई प्रा आएंगे वह ऐसे ही जेल के अंदर खाएंगे मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है साला कहकर डैडी को कौन मारने आया था तुम्हारे डैडी का साला है तुम क्या बख रहे हो यार बेटा बेटा थोड़ा रूको बेटा मैंने रामराज के आदमियों को बाहर देखा है लग अब मैं समझ क्या तुमहारे डैडी को मारने के लिए उन्हों नहीं उसे पेचा था सुनो तुम्हारे डैडी को छुमहीने तक चिकत्षा करना ज़रूरी है कं से तीन महीने तक यहां पर रहेगे तो अच्छा रहेगा नमस्ते हां नमस्ते हां प्रभाकर स taką आड़ लेडी को देने वाला आखरी चिकिसा मैं कल से रखूँगा उसको अच्छी तेरा साप करके तुम ले आना हाँ ठीक है जी सर जो ट्रीटमेंट आते रहे उससे डैडी ठीक हो जाएंगे न सही हो यही तो विश्वास है बागी सब उपर वाले के हाथ में नट राज माली कल चि जाएंगे तैयार हूं चलो चलते है अगा अगरे ब्रवागर क्या बात है हम सब हैने या कोन आएगा तुम जा अब डैडी के पास जा के सो जाओ लड़की को भी सोने के लिए कहो एवेटी जा जा के सोजाओ जाओ शूएथा हम सब हैना जाके सो जाओ तो नाइट क्या आप भी रात में भी ऐसा रूप बना लेते हैं सुभे आपका ट्रीटमेंट होना है जाकर सो जाईए अरे यह तो मेरी ट्रेस है तुम मेरे कपड़े पहन कर क्यों घूम रहे हो लाओ मुझे दो तुमें चाहिए दो चूड़ी दार पहन लो जा आउसे हरे आपको करको हमसे हरफ जांद चाहिए मनलत इंस और ग्ये ठोद ज़्टक दलाओ कट घटाएंग लुख लूँआ हुँआ हुआँ लुटे लूँआए लूँआ हुआँ लुट कर दोफ लुट लुटे लुटS लूँआ हुआए्ट तो तू है हाँ मैं हो तुझे बता हूं तेरे डेडी को क्यों मारना चाहता हूं मेरे बाप के पागल होने की वज़ा तेरा बाप है तुझे पता है सड़क पर साड़ी पहन कर घूमने की वज़ा से मेरा बाप पागल हुआ और उसकी वज़ा तेरा बाप है तेरे बाप की वज़ा से हमने बहुत तकली फिछेली है यहां आकर पता चला कि मेरे बाप को पागल करने वाला तेरा बाप अभी सिंदा है मैं उसे सि तेरे अंदर जो गर्मी है वो मुझ में भी है अपने फाइदे के लिए तेरे बाप ने मेरे डैडी को जाल में फसा कर मेरी मा की हत्या कर दी डैडी अब अपने ही बेटे को नहीं पहचान पा रहे और बाप के होते हुए भी मैं अनात हूँ इसका जिम्हदार तेरा बाप है पिर भी मैं चूप हूँ जानता है क्यों इसका कारण है कि मेरे डैडी की तूने एक बार जान बचाई थी लेकिन अब तू यह जान ले कि मेरे होते हुए मेरे डैडी का तू बाल भी भांका नहीं कर सकता तू अपने साथ चाहे हजारों को भी लेकर रहा लेकिन उनका कुछ नहीं भी गड़ने वाला क्योंकि उनका बेटा जिंदा है अभी तू यहां से चला जाते हों कि तूने मेरे उपर एक अहसान किया था जिसके बदले मैं ये तुम लोगों के डैडी की जिक किला यहां नहीं ऊग Kollege कि तुम लोग समझ गैं कल सुबह सुभा तुम दोना इस से चले जाना जेस किछ साले में लोगों को जिन्दगी मिलती है वहां तुम लोग लड़ रहे हों। तुम लोग चले जाओ औरना पुलिस को बुलाना पड़ेगा मुझे जाओ। डैडी आप इधर क्यों खड़े हैं। उधर सब लोग आपका इंजार कर रहे हैं। ट्रिट्मेंट का टाइम हो गया डैडी, समझने क्यों कोशिश कीजिए। डैडी, डैडी मेरी बात माज़े है। अंकल, प्लीज आंकल, जल्दी चलेए ना। टैडी, मेरी बात मानिए टैडी क्या हुआ। अंकल, चल डिया। नहीं चलूगा. चलूगा. हुआ है क्या हुआ नटराज उपर से कूद के मर गया अगला तेरा बाप होगा अरे उपर क्या देख रहा है शेहर के कोड़े में खंडर है वहां तेरे बाप की लाश मिलेगी आजा देखो तब से नहीं हुआ है तो दीड़ी डेड़ी देखो वो देखो तुम्हारा जिसने हाल किया उसे देखो उसे देखो डेड़ी उसे देखो अथ उसे आपने हाथ से वारो डड़ी। ड़ड़ी देखो उसे अपने हाथों से वारो डड़ी। चलो डेडी उसे अपने हाथों से वारो डेडी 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 एक बार देखो डेडी अभारो डेडी डेडी सट हार वार अगरो झाल वसंचवार हुद एली ठीक ऩाल झाल झाल जुछ बारे, युर भारे 1000 हम्हों और हुआ क्वीक अर्डर्रन हम रखी इसा थे है ज 1 तReally है अर्प Aaaaah! बहुत दूप लग रही है अब क्या करूँ हाँ इसे बोलेंगे तो वो नहीं सवज़ पाएंगे पुसे मत्माना अमारूंगा हाँ करेंगे अधा अधा करेंगे करेंगे अधा अरे गुरू जी पीछे से कोई आ रहा उसे जम करके मतमान रहा बुज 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 खाए! कुछ जो करipped? आइ! मार तकी दाना? Aaaaaaah! Hıh! Aaaaah! Aaaaah! Sen öteki! Ay, sambaşka! Barı hamçe! कर दंच में आए अजज सक वकते दिए रजा किया आयो पलोघमे कर दो खंच पलोचim, कि भी खार दिया यह जए कि अःयूज त दोड़ कि जो जग जelson से टो तो, पंग मुचल मा तो बहुत आद दिए मुचल ऊसमे और देट दया मैस की बेटा हो कि तक गे युद जाओल मैस का जी तक नह कोसी जा तक नमैं जो फॉ तक it कर तो कर थका। कर दो कर दो